आजकल श्री राहुल गांधी जी और उनकी कांग्रेसी जमात संविधान से अधिक प्रेम दिखा रही है। चलते फिरते संविधान की कॉपी दिखाने और इसकी झूठी कस्में खाने से सच्चाई नहीं बदल जाएगी कि अगर किसी ने संविधान का अपमान किया है तो वह है कांग्रेस और गांधी परिवार। 1975 में आपातकाल लगाकर पूरे विपक्ष को जेल में डालकर इन्होंने पूरे संविधान ही बदल दिया। संविधान की प्रस्तावना जो संविधान की आत्मा कही जाती है, इन लोगों ने संविधान को उसकी आत्मा से ही अलग कर दिया था। पिछले सत्र में मैंने भरे सदन में श्री राहुल गांधी जी और उनके नकलची जमात से पूछा था कि क्या उन्हें यह पता भी है कि संविधान की पुस्तक में कितने पन्ने हैं। राहुल जी, आज मैं पूछता हूं कि राहुल गांधी जी जिस संविधान की कॉपी लोगों को दिखाते हैं, उन्होंने उसकी भूमिका, प्रस्तावना, प्रीफेस पढ़ा भी है। इसलिए बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि नकल करने के लिए भी अकल चाहिए, और इन्हें अगर अकल होती तो पहले संविधान पढ़ते और कम से कम ये जो कॉपी दिखाते इसको पढ़ते, जिसका पब्लिशर का प्रकाशित ये संविधान, ये जो कॉपी है, ये आजकल राहुल गांधी लिए चलते हैं। पहले इसकी भूमिका पढ़नी चाहिए और देश को बताना चाहिए उसमें लिखा क्या है। उसमें कांग्रेस सरकार के काले कारनामे और संविधान विरोधी करतूतों का वर्णन है। भूमिका लिखने वाले भारत के सर्वश्रेष्ठ कानून के जानकार थे, जिन्होंने संविधान को देखा और समझा और परखा है। और एक एडिशन, जो मैं इस एडिशन की बात कर रहा हूं कि भूमिका में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट और पूर्व सॉलिसिटर जनरल के के वेणुगोपाल लिखते हैं कि कांग्रेस सरकार न्यायपालिका को धमकाती थी और उसे अंजाम भुगतने की धमकी भी देती थी। जब इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इंदिरा गांधी का चुनाव रद्द कर दिया था तो श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने देश पर आपातकाल लागू कर दिया और इंदिरा गांधी जी को कमिटेड जुडिशरी चाहिए थी और इसलिए उन्होंने न्यायपालिका को कमजोर करने की कोशिश की। अपनी इस प्रस्तावना में के के वेणुगोपाल जी आगे लिखते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूं जो फॉरवर्ड उन्होंने लिखा है प्रस्तावना, और इसके कुछ अंश मैं आपको पढ़ के बताऊंगा भी। The then law minister K K Venugopal has rightly written here, an atmosphere of confrontation was sought to be created by those whose duty, अगर आप यहां पे देखें तो An atmosphere of confrontation was sought to be created by those whose duty it was to see that they did not encroach upon the field which they did not legitimately belong to them. Nothing should be left undone now to ensure that such a situation did not reoccur. Even if even after the amend, dance confrontation continues, then I think it will be a bad day for the judiciary. न्यायपालिका को खुली चुनौती और धमकी दी गई, या तो हमें मनमानी करने दें या फिर अंजाम बुरा होगा। राहुल जी, क्या आप इस विषय पर बोलेंगे? और इसी एडिशन में वेणुगोपाल जी ने तो स्पष्ट लिखा है कि कैसे इंदिरा गांधी जी ने आपातकाल लगाकर देश के प्रजातंत्र और संविधान को रौंदा। अब इसके सातवें संस्करण की भूमिका पढ़कर सुना देता हूँ, जिसमें शंकर नारायणन जी जो सीनियर एडवोकेट हैं वो क्या लिखते हैं, अगर आप उसको भी देखेंगे उन्होंने बहुत स्पष्ट लिखा है कि our constitution was crafted by the finest and most emancipated minds of the time and thankfully not directed by the confused Nehruvian social policy that guided successive governments. और अगर आप इसमें अगले पन्ने पर देखेंगे, बड़ा स्पष्ट लिखा है, were it not for the strength of this document, Indira Gandhi would not have been compelled to end darkest episode in independent India by ending the emergency, and the nation's poorest would not have been empowered by the Right to Information Act. अब ये लिखा गया था संविधान उस समय के बुद्धिजीवियों, बी आर अंबेडकर जी हों, बी एन राव जी हों, सरदार पटेल जी वगैरह, इन सबकी बहुत बड़ी भूमिका रही संविधान पर चर्चा इन लोगों ने की। और ये स्पष्ट तौर पर लिखा है कि नेहरूवियन सोशल पॉलिसी जो उस समय जिसकी मार देश पर पड़ती, उसकी बजाय संविधान दिया तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने दिया, और अंबेडकर जी को सत्ता से बाहर करने का भी और राजनीति से बाहर करने का काम भी कांग्रेस पार्टी ने किया। श्रीमान राहुल गांधी जी, इसको लहराने से काम नहीं चलेगा, पढ़ना भी पड़ेगा। और इसका प्रीफेस और फॉरवर्ड पढ़ेंगे तो आप इसको जवाब दीजिए कि आप इससे सहमत हैं जो के के वेणुगोपाल जी ने और गोपाल शंकर नारायण जी ने लिखा है। और ये जो काला अध्याय इमरजेंसी का देश पर थोपा गया था, ये किसी और के द्वारा नहीं, ये कांग्रेस पार्टी और गांधी परिवार के द्वारा थोपा गया था। आपको हिपोक्रेसी भी छोड़नी चाहिए और देश से माफी भी मांगनी चाहिए।